एक बच्चे ने ये सवाल भेजा है, तो देखते हैं कैसे बनेगा, ये कैसे बनेगा। क्वेश्चन पढ़ते हैं। यदि कोई बैंक वार्षिक के बदले अर्धवार्षिक रूप से बीस हज़ार रुपये दो वर्ष के लिए दस परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से ब्याज देना शुरू करता है तो चक्रवृद्धि ब्याज में क्या अंतर होगा। अब इस सवाल को हम लोग शॉर्ट में बनाने की कोशिश करते हैं, कैसे बना सकते हैं। तो मुझे लगता है ना कि दस परसेंट की दर से ये कर रहा है दो वर्षों के लिए, तो दस परसेंट के दर से करेगा तो दो वर्षों के लिए ट्वेंटी वन परसेंट इसका इंटरेस्ट बन जाएगा। कितना बन जाएगा? ट्वेंटी वन परसेंट इसका इंटरेस्ट बन जाएगा। तो हम यहाँ पे ट्वेंटी वन लिख लेते हैं। इसके बाद अगर हम बात करें, यहाँ एक टर्म है अर्धवार्षिक, तो अर्धवार्षिक की दर से देखा जाए तो रेट हाफ हो जाता है, टाइम डबल हो जाता है, यानी चार साल के लिए और फाइव परसेंट पर हम कैलकुलेट करेंगे कितना आता है। ठीक है, चार साल के लिए फाइव परसेंट पर। तो एक बच्चे ने एक क्वेश्चन भेजा था जो कि Compund intrest के आधार पे है। आइए देखते हैं इसको सॉल्यूशन करके कैसे हम लोग कर सकते हैं। सबसे पहले स्क्रीन पे क्वेश्चन दिख रहा होगा। यहाँ कहता है कि कोई वार्षिक ब्याज पर, कोई बैंक वार्षिक ब्याज पर और उसके बदले अर्धवार्षिक ब्याज पर बीस हज़ार रुपये की राशि निवेश करती है दो साल के लिए दस महीने के लिए, तो Compund intrest का डिफरेंस यानी अंतर क्या होगा। तो देखते हैं कैसे बनेगा ये। अगर हम दिमाग लगाएं तो दस दूनी बीस यानी इक्कीस परसेंट जो होगा दो साल का जनरल Compund intrest हो जाएगा। ठीक, ओके। और अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो अर्धवार्षिक में नियम बोलता है कि रेट हाफ करना है, टाइम डबल करना है, यानी टाइम दो की जगह पर चार साल हो जाएगा और रेट फाइव परसेंट हो जाएगा। तो इस व्यू से देखा जाए रेट फाइव परसेंट है तो फाइव परसेंट के हिसाब से हम अगर सक्सेसिव निकालना चाहते हैं चार साल का तो कितना आएगा, थोड़ा कैलकुलेटिव बनेगा। Five plus five plus five into five twenty five multiply hundred ten point two five. ठीक, ये तो हम समझ में आ गया, लेकिन ये थोड़ा सा कैलकुलेटिव मेथड हो जाता है। तो हम इसको क्या करते हैं, थोड़ा चेंज करते हैं एक बार और। हम क्या करते हैं ना कि प्रिंसिपल को थोड़ा यूनिट में मान लेते हैं फोर ईयर के लिए। तो हम प्रिंसिपल को हम यहाँ पे मानने की कोशिश करेंगे। तो अगर हम मानेंगे प्रिंसिपल को तो हमारा प्रिंसिपल मान लीजिए कितना है, ट्वेंटी है ना, तो हम उसको टेन मान लेते हैं, टेन थाउजेंड चलेगा, हम टेन थाउजेंड मान लेते हैं। अब इस व्यू से देखा जाए तो फाइव परसेंट के हिसाब से चलेंगे, सब कुछ वही रहेगा, फाइव परसेंट के हिसाब से चलेंगे तो फ्रैक्शन वैल्यू इसका कितना हो जाएगा, फाइव परसेंट का one by twenty, one by twenty, okay. और टेन परसेंट के हिसाब से वो तो ट्वेंटी वन परसेंट कैलकुलेट करना ही है। तो हम यहाँ पर फाइव परसेंट की दर से हम वन बाई ट्वेंटी का निकाल लेते हैं चार साल का। चार साल का अगर हम इसको कैलकुलेट करेंगे तो इसकी वैल्यू कितनी होती है, चार छः चार एक, ये होता है। लेकिन ये टेन परसेंट पर होता है ना, ये थोड़ी अप्लाई होगा यहाँ पे, बट ये रेशियो है तो काम कर सकते हैं। अब हम देखें टेन थाउजेंड का ट्वेंटी परसेंट कितना आएगा, टेन थाउजेंड का ट्वेंटी परसेंट जीरो जीरो कर जाएगा दो से, यानी पाँच सौ, ठीक है। इसके बाद हम इसको अगर काटें तो कितना आएगा, अगर हम इसको जीरो जीरो काट दें तो दो से पच्चीस बार में, अगर आगे काटेंगे ट्वेंटी से तो कितना बार में कट जाएगा, पाँच से पाँच से पाँच बार, पाँच बाई चार बार में, पाँच बाई चार बार में। और लास्ट काटें इसका तो कितना आ जाएगा, फाइव बाई एटी। तो यहाँ पे सम करने पर टू थाउजेंड, यहाँ पे पच्चीस छक्का डेढ़ सौ, इक्कीस सौ, और चार से चार कट जाएगा तो पाँच हो जाएगा, पाँच हो जाएगा दो हज़ार डेढ़ सौ यानी इक्कीस सौ पचास, इक्कीस सौ पचास प्लस पाँच पचपन, इक्कीस सौ पचपन और पाँच से सोलह बार में, यानी उसके बाद एक बाई सोलह, एक बाई सोलह, ये मेरे पास वैल्यू आएगी। और इस आधार पे हम अगर ट्वेंटी वन परसेंट निकालेंगे तो दशमलव में आएगा। कैलकुलेटिव फिर से हो रहा है और कुछ दिमाग लगाते हैं। अच्छा आ चुका था, देखिएगा क्या, इक्कीस सौ पचास पॉइंट समथिंग छोड़ दीजिए। टेन परसेंट के हिसाब से अगर हम देखते हैं तो कितना आता है, ट्वेंटी वन परसेंट, ट्वेंटी इक्कीस सौ पचास पचपन आया था क्या, हाँ इक्कीस सौ पचपन आया था। ट्वेंटी वन परसेंट से ट्वेंटी वन परसेंट दशमलव में करने के बाद न्यूट्रल हो जाएगा, यानी पॉइंट फाइव फाइव का डबल टेन टेन में भी हो सकता है, नहीं दिखा होगा आपको। और थोड़ा इसके अंदर में घुसते हैं, क्या कर सकते हैं। अब मैं इसे रेशियो मेथड से निकालने की कोशिश करके दिखाता हूँ आपको, आप देखते रहिएगा। चार छः चार एक, ट्वेंटी के हिसाब से चल लेते हैं। ट्वेंटी थाउजेंड का वन बाई ट्वेंटी करेंगे तो कितना होगा, वन थाउजेंड, नो इशू, ठीक है। इससे हम ट्वेंटी निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, फिफ्टी, ठीक है। इससे हम ट्वेंटी निकालेंगे तो कितना होगा, टू पॉइंट फाइव, और इससे ट्वेंटी निकालेंगे तो निकालेगा वन बाई ट्वेंटी। अब हम क्या करेंगे, इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं। तो यहाँ पे मल्टीप्लाई करने पर फोर, यहाँ वन मिट गया, चलो कोई बात नहीं। यहाँ पे मल्टीप्लाई करके मेरे पास फोर थाउजेंड हो जाएगी। आराम से समझिएगा, यहाँ पे मल्टीप्लाई करके थ्री हंड्रेड हो जाएगी। चलिए नो इशू। यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे किसमें, चार में, तो इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो टेन हो जाएगा, यानी फोर थाउजेंड थ्री हंड्रेड टेन। ध्यान में रखना है फोर थाउजेंड थ्री हंड्रेड टेन हमारे पास वैल्यू आएगी फोर थाउजेंड थ्री हंड्रेड टेन। और वन बाई ट्वेंटी का वैल्यू होता है पॉइंट एटी। चलिए आइए इसको इग्नोर भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आंसर लगभग में आ जाएगा। और अब हम दो साल का निकालते हैं राइट साइड में, तो अगर हम दो साल का निकालेंगे तो दो साल का कितना हो जाएगा, हम्म? टेन परसेंट पर निकालेंगे दो साल का तो दो दूना दो साल का दस परसेंट दो हज़ार, और दो हज़ार के बाद दो सौ, तो चार हज़ार दो सौ, चार हज़ार दो सौ घटा लेते हैं, ठीक है। तो घटाने पर कितना आता है, एक सौ दस आया। इस तरीके से इस क्वेश्चन को हम इसको सॉल्व कर सकते हैं।